अशिश बताएं, BEL भारत एलेक्ट्रोनिक्स ये स्टॉक भी आक्शन में रहा है, बागी पूरे डिफेंस भी आक्शन में रही है, क्या है एक्सपेक्टेशन दिपांचू ओकेश एक्सपेक्टेशन है, कुछ भी फायरवर्क्स देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन एक चीज करा कर चल रहा है, कामकाजी मुनाफ़े की बात की जाए, तो 14% की ग्रोध है, 585 करोड का एस्टिमेटर, अगर आप देखे तो लगबग बिलकुल फ्लाट ही देखने को बिलेंगे, 16% पिछले साल ते, इस बार राउंड आफ करके देखे तो 17% की मार्जन जो है, आपको य डिफेंस के लिए नए ओडर इंफ्लोस जो लोकलाइजेशन हो रहा है, इसके चलती ओडर इंफ्लोस कितने बढ़कर आते, आगे मैनेजमेंट की कॉमेंटरी क्या होती, इसके पर खास फोकस रहेगा, नतीज़ों के आदार पर देखें, तो ठीक्टा कोटर हो सकता है, भार इलेक्ट्रोनिक्स के लिए, देखते हैं, स्टॉक पर भी क्या रियाक्शन आता है, एक बार चार्ट चेक लेलिया जाए, हिमान्शु जी की तरफ से, सर भारत इलेक्ट्रोनिक्स, BEL, एक बार इसका चार्ट देखें, आज बैसे कुछ नहीं कर रहे है ट्रेड में, डिप चार्ट, more or less, relatively sideways है, पिछले 5-6 हफ्तों का अलगना चार्ट फॉर्मिशन देखता हूं, या प्राइस सेक्शन देखता हूं, तो ग्रॉसली 128-127 अपसाइड और डाउनसाइड में, 120-122 पर स्टॉक के एक इक अंसालिजेशन दिखा रहा है, तो मुझे लगता है कि अगर के बाद कोई डिप मिल जाए, 120-128 अपसाइड तक तो तो एक हैली करेक्शन होगी, और फ्रेश करिदरी के अच्छा मौका हो सकता है, तो मुझे लगता है कि अगर नंबर के बाद स्टॉक 128-139 के ओपर निकलता है, तो फ्रेश अपसाइड देखने को मिल सकती है, अनलेस म मेरा मन है कि स्टॉक 120-128 यही जोन में फर्दर कंसॉलिडेट होता हो नजर आ सकता है, 120-128 के लेवल्स वैसे थोड़ा कंसॉलिडेशन के मूड में कुछ जादा अक्शन इस पर एक्सपेक्टेट नहीं है,